नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए पेट में बनने वाले कब्ज़, गैस, ACIDITY का एक रामबाण घरेलू उपाय लेकर के आया हूँ, जिससे आपके पेट में अगर हल्का फुल्का दर्द रहता हो तो दर्द से भी निजात मिलेगा। इसके अलावा बार बार गैस छूटता हो तो गैस छूटने से भी आपको निजात मिलेगा। देखिए दोस्तों, जब खाना सही से डाइजेस्ट नहीं होता है तो पेट में कब्ज़ होता है, गैस की समस्या रहती है और सुबह सुबह पैखाना जो है ना सही से साफ़ नहीं होता है। जब पैखाना सुबह सुबह साफ़ नहीं होता है तो दिन भर काम करने का दिल नहीं करता है, क्योंकि दोस्तों जब आपका हाजमा दुरुस्त नहीं रहेगा, पेट साफ नहीं होगा तो आपका किसी भी काम में सही से मन नहीं लगेगा। तो बिल्कुल आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपको 100% फ़ायदा मिलेगा। आप खुद कमेंट करें कि सर आपके वीडियो से हमें बहुत फ़ायदा हुआ, गैस, कब्ज, ACIDITY हमारी दूर हो गई। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक करना दोस्तों हमारी मनोबल को और हमारी मेहनत को सफल बनाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपने यहाँ पर लेना है गुनगुना पानी। तो कुछ इतनी ही मात्रा में, एक गिलास की मात्रा में आप गुनगुना पानी को लीजिए। पानी को लेने के बाद आपने यहाँ पर नींबू को लेना है, आधा कटा लेमन आप ले लीजिए और इसमें निचोड़ दीजिए। दोस्तों नींबू का रस जो होता है ना, ACIDITY, कब्ज, गैस में बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। आपके पेट में हल्का फुल्का सा दर्द भी है तो दर्द को भी कम करता है, भूख को बढ़ाता है, हमारी पाचन क्रिया को भी दुरुस्त करता है। तो आधा कटा नींबू का रस आप इस पानी के अंदर डाल दीजिए। लगभग में दो चम्मच का जितना नींबू का रस आपको इसके अंदर डालनी है। इसके बाद हर किसी घर में आसानी से मिलने वाला ये जो चीज़ है दोस्तों, इसे कहते हैं अजवाइन। अजवाइन जो होता है दोस्तों, पेट से संबंधित जितने भी विकार होते हैं, कब्ज हो, गैस हो, ACIDITY की समस्या हो, पेट में दर्द हो, जी मचलाता हो, बार बार पैखाना जाना पड़ता है, तो उसके लिए एक रामबाण दवाई की तरह दोस्तों यह काम करता है और हर किसी के घर में इजीली आसानी से मिल जाता है, क्योंकि इसका प्रयोग अचार में सबसे ज़्यादा किया जाता है और मसाले में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और मैंने इसके ऊपर बहुत सारा वीडियो बनाया है, तो अक्सर आप लोग कमेंट्स आते रहते हैं कि सर आपके वीडियो में बताए गए उपाय से हमें बहुत फ़ायदा मिलता है। तो बिल्कुल आप इसे आजमाइए, पेट से बनने वाले गैस कब्ज से निजात पाइए। तो क्या करना है, एक चम्मच जितना आप जो है अजवाइन को लीजिए, आपको इसे भूनना नहीं है। ऐसे ही आप एक चम्मच अजवाइन को लीजिए और आप इसे चबा चबा करके खाइए, अच्छे से खाइए, लार में अच्छे से मिलने दीजिए, घोट लीजिए, ऊपर से आप इस पानी को पी लीजिए।
बस पाँच मिनट इंतज़ार कीजिए, देखेंगे गैस में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। पेट में हल्का फुल्का दर्द है तो आपकी दर्द भी ठीक हो जाएगी। ACIDITY का भी दोस्तों यह समाधान करता है। पेट में अगर बार बार कब्ज होता है, ACIDITY की समस्या रहती है तो बिल्कुल ठीक कर देता है। इसके अलावा ये जो अजवाइन होता है दोस्तों, ये भूख को भी बढ़ाता है, तो आप इसका प्रयोग ज़रूर करें। आप इसका प्रयोग सुबह सुबह भी कर सकते हैं या फिर जब भी आपको इसकी ज़रूरत हो तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, आपको यह फ़ायदा ही पहुंचाएगा। तो इस जानकारी कैसी लगी कमेंट्स के ज़रिए बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।